नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। मेरा नाम है आयुष आनंद। Madhya Pradesh में अब उपभोक्ताओं को पहले से ज़्यादा सुविधा देने के साथ साथ पावरफुल बनाया गया है। इन मामलों में अब धोखेबाजी की खैर नहीं होगी। कंज्यूमर फोरम के नए प्रावधानों के तहत उपभोक्ता कहीं भी किसी भी जगह कंज्यूमर फोरम में शिकायत कर सकता है। उसके लिए कोई भी पाबंदी और सीमा नहीं रहेगी। साथ ही कंज्यूमर फोरम को अब आयोग का दर्जा मिल गया है। घर बैठे भी उपभोक्ता ऑनलाइन शिकायत दर्ज कर सकेंगे। Madhya Pradesh के साथ साथ देश में 20 जुलाई को अब उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 लागू हो गया है। इस अधिनियम के लागू होने से उपभोक्ता को पहले से ज़्यादा सुविधा और ताकत मिली है। इस एक्ट को लेकर लोगों को जागरूक करने के लिए शिकायतों के प्रभावी और त्वरित निराकरण विषय पर सेमिनार किए जा रहे हैं। भोपाल की प्रशासन अकादमी में भी इसकी जागरूकता और पेंडिंग मामलों में तत्काल कार्रवाई को लेकर मंथन किया गया। राज्य उपभोक्ता आयोग के अध्यक्ष जस्टिस शांतनु एस केमकर ने कहा कि नए कंज्यूमर एक्ट से उपभोक्ताओं को बहुत फायदा होगा। उपभोक्ता किसी भी कंज्यूमर फोरम में शिकायत कर सकता है। जस्टिस केमकर ने बताया कि डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर का दायरा बढ़ाया गया है। बड़े मामले के लिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पर शिकायत हो सकेगी। हम चाहते हैं कि नए एक्ट की जानकारी जिला अध्यक्षों और नए मेंबर को मिल सके। हमने सभी को त्वरित निराकरण के लिए कहा है। हमारा लक्ष्य है कि पेंडिंग मामले कम करना है और इसकी जागरूकता के लिए शासन लगातार प्रयास कर रहा है ताकि नए एक्ट के बारे में लोगों को पता चल सके। वहीं भोपाल जिला उपभोक्ता आयोग के सदस्य सुनील ने कहा कि नए एक्ट से उपभोक्ता को काफ़ी राहत मिल रही है। नया एक्ट लोगों के लिए फ़ायदेमंद भी है। बहुत बहुत धन्यवाद।